हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel Vikas mechanical में आपका स्वागत है। जैसे कि दोस्तों देख रहे होंगे, ये केट का हॉल पे एक हंड्रेड टन का है। हम लोग इसको चलाना सीखेंगे, कैसे चलाया जाता है, इसके फ़ंक्शन क्या क्या है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। हाँ तो दोस्तों मेरे वीडियो पे बने रहें और आगे चलिए हम लोग देखते हैं कि क्या क्या इसका फ़ंक्शन है। चलिए दोस्तों, जैसे कि दोस्तों देख रहे होंगे, मैं अब होलपेक के सीढ़ी को यूज़ करके उसके ऊपर चढ़ रहा हूँ और उसके केबिन में जाऊँगा और उसके एक एक फ़ंक्शन के बारे में आप लोग को डिटेल में बताऊँगा। पहले ड्राइव करने से पहले हम हम लोगों को फ़ंक्शन जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर फ़ंक्शन नहीं जानेंगे तो फिर ड्राइव करना इम्पॉसिबल है। तो जैसे कि दोस्तों हम लोग देख रहे होंगे तो केबिन के अंदर आ गए हैं और ये डैशबोर्ड, ये कुछ बटन है। ये देखिए, ये आपका जो बटन देख रहे होंगे एसी टेम्परेचर का है, ये ब्लोअर का फ़ैन का है, एसी का है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि दोस्तों कि ये जो आप देख रहे होंगे सेकेंड स्टेयरिंग, जो हम लोग का जो स्टेयरिंग है, मेन स्टेयरिंग, वो अगर फेल हो जाता है किसी प्रॉब्लम की वजह से, तो हम लोग ये सेकेंड स्टेयरिंग का इस्तेमाल करते हैं। ये कुछ देर के लिए ये यूज होता है, उसके बाद आप गाड़ी को किनारे लगा सकते हैं। ये सेकेंड स्टेयरिंग है, ठीक है।
हाँ।
और आइए दोस्तों, ये जो देख रहे होंगे इसे हम लोग रिटार्डर कहते हैं। इससे भी ब्रेक का फंक्शन काम आता है, इससे भी ब्रेक लगता है, आप हल्का फुल्का इससे ब्रेक लगा सकते हैं।
कोई कितना बचा है इसमें?
और नीचे की ओर जो आप देख रहे होंगे दोस्तों, ये भी जो देख रहे हैं ये ब्रेक है, एक्सलेटर है, और उधर जो रेड वाले देख रहे हैं दोस्तों, ये इमरजेंसी ब्रेक है या फिर सर्विस ब्रेक कहते हैं इसको।
ए
सडनली इसका यूज़ करते हैं। ये बीच वाला जो देख रहे हैं ये ब्रेक है, और ये जो साइड है, जो राइट साइड, वो एक्सलेटर है। अब दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब आगे इधर जो देख रहे होंगे वो लेफ्ट साइड जो स्टेयरिंग, उधर लाइट वाइट का है, उतना तो आप लोग जानते ही होंगे, और ये स्टेयरिंग ये भी तो आप लोग जानते ही होंगे। नॉर्मली जो दोस्तों जो मेन मेन चीज़ है उसको हम लोग को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम कहीं ड्राइव करते हैं करते हैं और प्रॉब्लम हो जाए कि हमको कुछ जानकारी पता ही नहीं है तो फिर कैसे चलेगा। जैसे कि दोस्तों देख रहे होंगे ये आरपीएम के लिए fuel level, temperature level, engine pressure, oil level और न्यूटन, किलोमीटर, पी मतलब पार्किंग, ट्रांसमिशन ऑयल, ये सब सारा जो आप मार्क देख रहे हैं दोस्तों, ये सब के बारे में हम लोग को जानना बहुत ज़रूरी है। आप पहुँच करके भी देख सकते हैं कि किसको क्या बोलते हैं, है ना, डिस्प्ले में क्या शो कर रहा नहीं कर रहा है। और ये जो आप डिस्प्ले देख रहे हैं दोस्तों, इसमें अगर कुछ ही तरह का कुछ प्रॉब्लम होता है, फॉल्ट होता है, तो इसमें शो करता है कोड। और इसमें भी आप देखिएगा कि आपका इंजन का स्पीड, आपका इंजन का टेम्परेचर और आपका फ्यूल लेवल कितना है और आप कौन सा गियर में चल रहे हैं, न्यूटन में है, पार्किंग में है, क्या है, ये सारा फंक्शन आपको इसमें भी दिखेगा दोस्तों। और इधर कैमरा डिस्प्ले देख ही रहे होंगे। अब यहाँ जो देख रहे हैं दोस्तों, स्टीयरिंग के नीचे, ये रिटार्डर के नीचे जो है इग्निशन स्विच, यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं चाबी को तो स्टार्ट होगा। और यहाँ नीचे जो देख रहे हैं दोस्तों, ये है गियर। देख रहे होंगे दोस्तों, गियर पे जो हमने अंगूठा पे जो प्रेस कर रहे हैं, वो ब्लैक कलर का जो बटन है, उसे प्रेस करेंगे तभी गियर जो है ना वो लगेगा, ठीक है। और वो जो दो पीला रंग का जो बटन देख रहे हैं उसके ऊपर, उसको हम लोग प्लस या माइनस कहते हैं, प्लस माइनस गियर लगाने के लिए, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग दोस्तों आगे देखते हैं कैसे हम लोग अंगूठा से प्रेस करके गियर को आगे पीछे लगा रहे हैं। ये देख रहे होंगे ये लग गया। जो देख रहे हैं दोस्तों, ये अभी पी मतलब पार्किंग में लगा हुआ गियर है। और आगे हम लोग बताएंगे ये सब का आगे क्या मतलब होता है। जैसे देखिए गियर लगा के बता रहे, आर का मतलब होता है रिवर्स, एन का मतलब होता है न्यूटन, और डी का मतलब होता है ड्राइव, और दो मतलब दो गियर, एक मतलब एक गियर, ठीक है दोस्तों। डी का मतलब ड्राइव, हमेशा जो है हम लोग दोस्तों को डी में ही चलते हैं, मतलब ड्राइव। और ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ दोस्तों, ये जो पीछे की ओर देख रहे हैं, इसे हम लोग डाला उठाते हैं, ऊपर की ओर इसको करेंगे तो डाला ऑटोमेटिक उठेगा दोस्तों। अब आगे चलते हैं हम लोग, अब ड्राइव कैसे किया जाए उसके बारे में देखते हैं। फंक्शन तो हम लोग जान गए, अब ड्राइव करके आप लोगों को दिखाते हैं, ठीक है। जैसे कि दोस्तों देखिए, अब हम लोग ड्राइव करने के लिए ड्राइव करेंगे। अब चलाना बहुत ही इजी है दोस्तों, जिस तरह से हम लोग स्कूटी को चलाते हैं सेम वैसे ही इसका भी फंक्शन है। देखिए जैसे कि अब हम लोग डी में अभी गियर डाल लिए हैं, अब जैसे एक्सलेटर हम लोग स्कूटी में देते हैं, इसी तरह अब इसमें धीरे धीरे एक्सलेटर देना है। ये बिना क्लच का है, बिना क्लच का चलेगा। जिस तरह से स्कूटर में भी, स्कूटी में भी क्लच नहीं होता, इसी तरह देखिए कितना आसानी से हम लोग ड्राइव कर रहे हैं। बस डी मोड में हम लोग गियर को डाल दिए हैं और ये धीरे धीरे हम लोग चल रहे हैं। देखिए देखिए दोस्तों कितना आसानी से चल रहे हैं। स्टीयरिंग तो दोस्तों एकदम इतना हल्का रहेगा कि आप इजीली चला सकते हैं, एकदम इजीली। अभी देखिए दोस्तों गियर जो है वो डी में लगा हुआ है और इजी हम लोग देखिए चला रहे हैं, एकदम आसान है। आप एक उंगली से भी स्टीयरिंग को पूरा घुमा सकते हैं, इतना हल्का होता है दोस्तों। सिर्फ गाड़ी देखने में हैवी है, लेकिन चलने में एकदम मक्खन के जैसा है, एकदम सॉलिड। देखिए एकदम स्कूटी स्कूटी अगर आप चला लिए दोस्तों तो मैं वादा करता हूँ कि आप इसको भी चला लोगे। कोई बड़ा ये नहीं है कि बड़ा देख के लोग सोचते हैं कि इतना बड़ा गाड़ी कैसे चला लेंगे, एकदम ईजी है दोस्तों।
अब दोस्तों हम लोग अब आगे आपको को दिखाएँगे कि डाला कैसे उठाया जाता है। डाला भी उठा के आप लोगों को अंत वीडियो तक बने रहे, हम आपको दिखाएँगे दोस्तों। और वीडियो को दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब, कमेंट और लाइक ज़रूर करें दोस्तों। आप ही के सपोर्ट से हम लोग आगे बढ़ते हैं। आप सपोर्ट करेंगे तो इससे बेहतर बेहतर वीडियो आप जिस पे बोलिएगा उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा, मैकेनिकल टेक्निकल जो भी है। इसलिए वीडियो में दोस्तों आगे बने रहे। अब हम आप लोगों देख वीडियो में हम जैसा कि दोस्तों आप देख रहे होंगे मेरा हाथ जो है वो गियर के लीवर पे है। और देखिए हम लोग अब पार्किंग में लगा हुआ है गियर। पार्किंग का मतलब दोस्तों मतलब स्टॉप, अभी गाड़ी पूरा स्टॉप है और मैंने बटन को ऊपर की ओर खींच दिया है। और देखिए ये धीरे धीरे डाला जो है वो ऊपर की ओर उठ रहा है। देखिए आप लोगों को पूरा दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों पूरा डाला देखिए धीरे धीरे उठ रहा है। देखिए तो दोस्तों हमेशा याद रखना है, पार्किंग ब्रेक लगाने के बाद ही डाला को हम लोग उठाएंगे। ठीक है दोस्तों। अब प्लीज़ दोस्तों मेरे वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you दोस्तों।